एक सेठ अपने पत्नी के साथ रहते थे। उनकी कोई संतान नहीं थी, ना बेटा और ना बेटी। उनके पास बहुत सा धन था। उनकी सोने चांदी की एक दुकान थी। एक रात चोर उनके घर पर घुस आया। इसी बीच सेठ जी की नींद खुल जाती है और वह उस चोर को देख लेते हैं। सेठ जी बहुत चालाक और बुद्धिमान थे। अगर वो चिल्लाते तो चोर भाग भी सकता था और यह भी हो सकता था कि चोर बचने के लिए उन पर हमला कर दे। उन्होंने चुपचाप जाकर सेठानी जी को जगाया और इस तरह से बोला कि जैसे उन्होंने चोर को देखा ही ना हो। सेठ जी ने सेठानी से कहा, मुझे अभी अभी देवी ने स्वप्न दिया है कि जल्द ही हमारा बेटा स्वर्ग से आने वाला है। उठो और दीपक जलाओ। और सपने में देवी ने ये भी कहा है कि हमारा पुत्र सीधा स्वर्ग से आएगा। सेठ जी की बात सुनकर सेठानी दिया जलाने चली जाती हैं। दिए के जलने से सेठानी जी को चोर घर पर छुपा हुआ दिख जाता है। सेठानी को लगा कि स्वर्ग से उनका पुत्र आ गया है। सेठानी को ये पता नहीं था कि वो चोर है। सेठानी को भरोसा हो गया कि सेठ जी का सपना सच है। उधर चोर भी छुपकर सेठ और सेठानी की बातें सुन रहा था। सेठानी चोर के पास जाती है और कहती हैं कि भगवान ने मेरी सुन ली और तुम्हें मेरे पास भेज दिया। चलो, चलकर अपने पिता से मिलो। और चोर को सेठ के पास लेकर चली गई। सेठ भी चोर को कहते हैं, आओ बेटा, बहुत दिनों बाद मिले हो। सेठ जी ये सब इसलिए कह रहे थे ताकि वो चोर पकड़ा जाए। चोर सोचता है, इतना पैसे वाला सेठ मुझे अपना बेटा मान रहा है, मैं तो सिर्फ धन चोरी करने आया था, इसने तो मुझे अपनी पूरी संपत्ति का मालिक बना दिया। फिर सेठानी कहती हैं कि जाओ, तुम जाकर सो जाओ। चोर सोने के लिए चला जाता है। फिर सुबह हो जाती है। सुबह कोई व्यक्ति सेठ से पूछता है कि ये आपके साथ कौन है? सेठ कहते हैं कि ये मेरा बेटा है, स्वर्ग से आया है। फिर सेठानी जाती हैं और चोर से कहती हैं कि चल बेटा, खाना खा ले। उधर सेठ चुपचाप पुलिस को फ़ोन लगा दिए थे। तब तक सेठानी और चोर खाना खाकर सेठ के पास आ गए थे। सेठानी चोर से कहती हैं, बेटा चल बाजार से तेरे लिए कुछ कपड़े खरीद कर ला दूं। जैसे ही सेठानी बाजार जाने लगती हैं तभी वहां पर पुलिस आ जाती है और पुलिस आते ही चोर को पकड़ लेती है। पकड़े जाने पर चोर कहता है कि मम्मी पापा, ये पुलिस मुझे क्यों पकड़ी हुई है?
सेठ चोर से कहते हैं कि काहे का मम्मी पापा, तुम एक चोर हो। और सेठ सेठानी को भी सारी बातें बता देते हैं कि कोई बेटा हमारा स्वर्ग से नहीं आने वाला था। मैंने तो इस चोर को पकड़वाने के लिए एक नाटक किया था। फिर पुलिस को पुलिस चोर को पकड़ के लेके चली जाती है। पुलिस के जाने के बाद सेठानी कहती है कि चोर ही सही, कम से कम हमें एक बेटा तो मिल गया था और आपने उसे भी पुलिस के हवाले कर दिया। सेठ सेठानी से कहते हैं कि वह एक चोर था, वह हमारी सारी संपत्ति को संभाल नहीं पाता और ना ही हमें अपना माता पिता मानता। उसके मन में हमारी संपत्ति को लेकर लालच था, इसीलिए वह कल रात से आज आज तक चुप था कि हमारी सारी संपत्ति उसकी हो जाए। और रही बात बेटे की, तो भगवान हमारी प्रार्थना एक दिन ज़रूर सुनेंगे।